Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 15। The students of class 8th of a school donated rupees 2401 for PM's National Relief Fund. Each student donated as many rupees as the number of students in the class. Find the number of students in the class. तो इसमें कह रहा है कि class 8th के स्टूडेंट्स, class 8th के जो स्टूडेंट्स हैं एक स्कूल के, उन्होंने डोनेट किया। डोनेट करने का मतलब कि पैसा देना दान में, दान दिया कितना, 2401 रुपीस, मतलब इतना मिला करके। और वो किसके लिए दिए, पीएम्स मतलब prime minister's national relief fund में। ये अब कौन सा फंड होता है, देखिए पीएम्स का नेशनल रिलीफ फंड जो होता है, जब सुनामी आती है या कहीं पर बाढ़ आ जाती है या फ्लडिंग हो जाती है, तो किसी का घर दह गया या फिर खाने के लिए मिल रहा है, भोजन नहीं मिल रहा किसी को, तो वहाँ पर रिलीफ देने के लिए, मतलब कुछ राहत देने के लिए पैसा इकट्ठा किया जाता है। तो वही है यहाँ पर prime minister's national relief fund. तो उसमें मतलब ये बच्चों ने क्या किया, योगदान दिया, डोनेट किया कुछ पैसा। अब each student donated as many rupees, अब जो प्रत्येक स्टूडेंट ने, मतलब कि ईच स्टूडेंट जो है डोनेट किया उतना ही रुपया जितना कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स थे उस class में। तो find the number of students in the class, तो class में कितने स्टूडेंट्स थे ये बताना है। तो बिल्कुल जैसे हमने प्रीवियसली सॉल्व किया है, ठीक है, सॉल्व करेंगे। तो पहले मान लेंगे कि class में जो लड़के थे वो एक्स थे, ठीक है। Let the, let the number of students in the class be x। यदि class में स्टूडेंट्स का जो नंबर है वो यदि x है, तो इसमें बोला है क्वेश्चन में कि जितने लड़के रहेंगे उतना ही रुपया प्रत्येक लड़के, उतना ही रुपया ईच स्टूडेंट जो है डोनेट किया है। इसका मतलब कि ईच स्टूडेंट जो है एक्स रुपीज डोनेट किया है, है कि नहीं। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि it means, it means amount of money donated by each student is equal to x rupees. तो डोनेट भी किया है ईच स्टूडेंट ने कितना, x rupees. तो यहाँ पे टोटल जो रुपीज है वो इतना है, है ना, 2401। तो ये जो रुपया है वो कैसे आएगा, ये, ये जो रुपीज में दिया है टोटल अमाउंट, वह निकलेगा इस तरीके से कि यदि ईच स्टूडेंट जितना भी पे किया है उन सबको यदि ऐड कर दें तो हमें मिल जाएगा two thousand four hundred one. Add करने का मतलब कैसे ऐड करेंगे, तो यदि एक स्टूडेंट का मान लीजिए एक्स रुपीज़ है, दूसरा स्टूडेंट का भी एक्स रुपीज़ होगा, तीसरे का भी एक्स रुपीज़ होगा, ऐसे ही एक्स नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का ऐड कर देंगे। तो यदि हम एक्स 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 बार ऐड करेंगे, मीन्स एक्स को यदि ऐड कर रहे हैं एक्स में, फिर प्लस एक्स में, मतलब ये पहला स्टूडेंट, दूसरा स्टूडेंट, थर्ड स्टूडेंट दिया, फिर फोर्थ स्टूडेंट दिया, फिर एक्स प्लस, ऐसे करते करते लास्ट में जो है एक्स वाई स्टूडेंट भी देगा ना कोई, एक कोई एक्स था, एक्स स्टूडेंट भी होगा, मतलब लास्ट में जो है एक्स टाइम्स करना पड़ेगा आपको, एक्स टाइम्स, क्योंकि एक्स नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है यहाँ पर। तो एक्स को यदि एक्स टाइम्स ऐड करेंगे तो इसका मतलब कि एक्स में एक्स से मल्टीप्लाई ना कर दें, है कि नहीं? कंसेप्ट यही होता है। आपका आएगा two thousand four hundred one rupees. तो यहाँ पर एक्स को यदि एक्स टाइम्स ऐड करेंगे मीन्स मिलेगा हमें x into x equal to two thousand four hundred one. तो इट इम्प्लाइज यहाँ से हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा two two thousand four hundred one. तो यहाँ से आप निकाल लेंगे एक्स की वैल्यू, मीन्स स्क्वायर रूट निकाल लेंगे दोनों तरफ से, तो यहाँ पर एक्स मिल जाएगा और यहाँ मिलेगा two thousand four hundred one. तो अब यहाँ पर करेंगे फैक्टराइजेशन, तो क्या मिलेगा उसके लिए यहाँ पर करना पड़ेगा फैक्टराइजेशन। तो टू फोर जीरो वन का कर लेते हैं फैक्टराइजेशन। तो यहाँ पे सेवन से कटेगा ये, देखिए थ्री से नहीं कटेगा और टू से भी नहीं कटेगा क्योंकि यहाँ पे वन है, तो हम सेवन से कटाएंगे कट जाएगा यहाँ पे। तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, थर्टी हो गया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और टू जा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अब ये सेवन से फिर से कटेगा तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और सिक्सटी थ्री हो गया, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री। अब ये सेवन से फिर से कटेगा, सेवन सेवन जा forty nine and seven one जा सेवन, मीन्स सेवन जो है फोर टाइम्स आएगा, seven into seven into seven into seven. अब यहाँ पर हम रूट से बाहर निकालना चाहते हैं तो पेयर निकाल लीजिए, means seven into seven, seven seven जा forty nine, means number of students in the class are forty nine, sorry number of students in the class is forty nine. Okay, grammar is very important. तो इट्स ओके, मीन्स जो पूछ रहा है यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा कि hence, hence the number of students is 49 in the class. Okay, तो ये होप कि आपको समझ में आ गया होगा, तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। And thank you so much for watching. Bye.